अलो बच्चो तो आज वाले इस लेक्चर के अंदर आपने को स्टार्ट करेंगे यूरिया की केमिकल प्रपर्टी और उसकी फिजिकल प्रपर्टी ठीक है ना अज वाले इस लेक्चर के अंदर आप फिजिकल प्रपरटी और केमिकल प्रपर्टी करेंगे वोद कर देगा ठीक है ना तो चलो देखो आप जबने स्टार्ट करते हैं उससे पहले मैं बता हूँ आपको मैं बोलगा लाइप क्लास का तो लाइप क्लास सुन लो मेरी बात लाइप क्लास आपके भ्यान रकना नया चेप्टर यह पूरा मतलब एमीन खतम होने के बाद में इसके बाद में पार्ट दी के बाद फाही जब पार्ट इया जाएकका तो उसके बाद में आप κάνते helps कि आपको भूल जाओ पूरा पढ़ो उसको बाद में नहीं तो आप ही क्लास आएगी ठीक है तो चलो आज आपने स्टार्ट करते हैं क्या आपना बना ने इसको बना भी लिया था और नाम भी कर लिया था आप यूरिया का आप क्या करेंगे इसकी फिजिकल परपर्टी देखेंगे तो फिजिकल परपर्टी सुनो आप यूरिया तो आप सबने देखा ही है किस तरीके का होता है तो crystal crystal form में होता है और solid ठीक है solid होता है और किस कवर लोगा है तो बिल्कुल पानी में घूलता है क्यों क्यों कि जब बारिश आती है ना तब ही आप यूरिया चिड़कते हैं तो होता है कि जब बारिश का पानी आता है तो यूरिया उसके साथ मेल्ट होके पूरे खेट में फैल जाए जाता है इसते क्या होता है कि जो न्यूट्रीशन चाहिए खेट दीवाडी को या जो भी आपके फसल होगा रखे उसको तो न्यूट्रीशन उसको मिल जाते है ठीक है ना तो होता गया है आपके कि यूरिया जो है वोटर में तो ध्यान रखना क्योंकि हाईडोजन मॉर्णिंग है मैं आपको साब बताओं एक तो खुद में है दूसरी चीजी बनाने में स्तक्षम भी है बना सकता है दूसरे साथ रखे पानी के अंदर मस्त वाला पुलेगा चका चक वाला अगे याद रखना है इसका एक आप से उचहों मिल्टिंग होटा होता है बात रहेगी इसमझ में नहीं होता है गाफ कोई बात इसमझ में आ나네 चाहिए जब कि यह दो लुकिन जो आपका यह जो है युरिया इथर बेंजीन रहे नहीं गुलता अब आप इसके क्या करेंगे के देंकि दो यह हो chemical property क्या काम की यह मैं हटाता हूँ अबना सबसे नी रेज़ोनेंस वनुआता है यूरिया एक डाई basic acid ध्यान रखें। क्या है यूरिया डाई basic acid है है समझों यूरिया इस रख उलगा। कि ग्राइफ तर्फिट यूदिए धान अपना है अधिक है रख लोगे मेरी बात याद कि अपको यूदिए धान बखना है डाइबेसिक एसेड भत द्वी शारकी अमले हिंदी अंदर ये लिखा वाय है थे देख रहा हुं द्वी शारकी अमले आगई बात समझें अब सुनन डाइव ऐसे कैसे यह तो अभी बताता हूं कैसे लेकिन इससे पहले इसका रेजुनेंस देख लोगे तो अपने आप सारी कहानी समझ में आ जाएगी तो रेजुनेंस में बनाता हूं शुनो इसका नहीं है अब होगा क्या इसके इंदर सुनना यह जो ऑक्सिजन वाला प्वा इसका इस आपसे बनवा सकता है ध्यान लगना तो यह जो आपके एमीन वाला पार्ट इस इस अपार्ट के अंदर क्या होता है कि देखूं यह इदर गया जैसे यह जाएगा तो इस बूंग इंदर आज़ा है बुल बात आती है समझ में तो होगा तो सुनना यहां बनेंगा और कौन सा चार्ज और कौन सा चार्ज रहा है पॉजिटिव तो फिट से जो इलेक्ट्रों दी है वापस से ले लेगा तो सुनना क्या होगा यह उठके द्रहां क्या है अगरी मेरी बात समझ में तो अब क्या बन जाएगा यह बन जाएगा सी ऑक्सीजन का माइनस और यह फिर आपका नाइंड्रोजन डबल बॉंट पॉजिटिव चार्ज यह आता हो गया एक्षिर थी अच्छा स्वारी एनस टू ठीक है कि इसका बांडिस ही पात चाहिए तो यह माइनस तो हो जाएगा लेकि नहीं वाला पॉंट इधर हों जाएगा अगरी ना बात समझ में तो होता क्या है मैं आपको बता हूं इस तरीके से मतलब यूर्या जो है आपने तीन रेज्वेसंटर के अंदर एक्जिस्ट करता है था है फ्यक रूआ क्या मैं आको बता हूं तो यह जो एनस डू है यह हैնस से एक प्लस निकाल सकता हो यह एक इहां से अलए तो मैने बूल ला हैATA यहांने का निकलेा іसली उसको बहुत है ड़ाइबेसिक AID पाइबसे और है यह बात समझ में तो मैं इसलीओ श्रीला साय कि टो एक कहने एक आसेड क्यों लगाया क्योंकिह प्लस निकल रहा है क्लिट अपर्टी ऐसी एग यूरिया की वाला है क्लाइब बात अगई में समझ में तो इह लिए द्यान रखने या आपको किया रख लूगे मेरी बात याद इस तरीके से क्या आप कोई समझ में आपके लगे या पिर इस तरीके से भी देख लो कि सर हम यह बोलते हैं कि जो इलक्ट्रों लेता है वो क्या है या पिर मैं बोलू जो इलेक्ट्रोफाइल सेंटर की तरह भी एकप करता है तो यह देखो रेजोनेंस जब बनाया तब यहां ऐसे भी पता लग करता है तो एक नंबर में रेजोनेंस आपसे आ सकता है ध्यान रखना अब उसके बात में अगला अगला इसके अंदर क्या है इसका है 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 इसका है है ठीक है अच्छा एक चीज़ और आपसे बता हूं बायो मॉलेक्ट्रों जब मैं आपको पढ़ाऊंगा जेवर में तो उ द्यान रखना प्रोटीन को तोड़ने के लिए प्रोटीएज डीएने को तोड़ने के लिए डीएनेज आरेने को तोड़ने के लिए आरेनेज वैसे ही यूरिया को तोड़ने के लिए यूरिया निकालते हैं मतलब मुत्र जो निकालते हैं उसके अंदर यूरिया निकालते वैसे मैं आपको वाले चप्टर में आगे बताऊंगा लेकिन फिर भी यहां ध्यान रखो कि आपने जो एक्सक्रेटरी प्रोड़क्ट निकालते हैं वो यूरिया निकालते हैं अगई बात समझ में रख लोगे बात याथ अब उसके बाद सुनों इसकी नाइट्रस असरी एक्षन है ठीक है हीट के उपर तुद देखो इसकी पहली एक्षन क्या है सुनना यह यह जो है इक और साथ करें अदेख्टरम के साथ रिक्षन है कि मैं इस रिएक्षन में आप प्रेंट के साथ रिक्षन है आज swoją ऑकि अ ketम आप पाई यूरिया इस तरीके से क्या आपको ये कहानी याद रखने है रख लोगे याद और इसके इंपर क्या बनते हैं आपके सीधी सी बात बोल देता हूँ, यूरिया के केस में, आपको वहाँ पे सबसे पहले गैस निकाल नहीं है, गैस कौन सी निकलेगी तो N2 निकलेगी, कहीं भी पढ़ दे ना आपके, एक नाइट्रोजन इसका और नाइट्रोजन इसका, ये N2 पहले निकलेगी, यूरिया को जब भी हीट करोगे, N2 निकलेगा, H2O निकलेगा, बाकी बच्चे को जोड़ के लिख देना, और कुछ नहीं करना, ठीक है, तो N2 निकलेगा, क्योंकि H2O इसे भी बोल रहा हूँ, क्योंकि पाड़ी, हीट पे तो अच्छे अच्छों का पाड़ी निकल जाता ह है, ठीक है न, तो यह क्या है, हीट पे, H2O पहले निकलेगा, N2 निकलेगा, बच्चा गया, सिर्फ CO2 बस्ता हो, तो CO2 मैंने लिख दिया, रख लोगे ये बात याद, अब यूरिया की रेक्शन है किस से है, सोडियम हाइपरोमाइट के साथ, सोडियम के साथ, यह आपन पहले भी लिचुके है, हाउफमान रोमाइट रेक्शन पढ़ाया था, उसके अंदर यह लिया था, अब इसकी जब रेक्शन कराते हो, तो क्या होता है, तीन अब यार तो अलग निकले हैं, आईए वाई समझ में, तीन अब यार आपके अलग निकले के, कि के ना, तीन अब यार निकलने के साथ है, आपका निकलेगा यहांसे, CO2, प्लस आपका निकलेगा H2O, प्लस आपका निकलेगा 3H2, तो देखो, इस तरीके से कि आपने एक सोडिय प्रोमाइट इक CO2, एक N2O और एक क्या निकलता है 3H2O, तो देखो, एक ही यह बाकी बचा जो जोड़ के लिख दिया, इसनको क्या करना, आप फोल के लिखना, जैसे तीन एने वो बियार ऐसा लिख लिया, और फिर इसको खोल निकलेगा, NS2O, तो अपने आप सारी बात समझ में आ जाएगा, कोई बैलेंस होके आएगी, पुली रिएक्शन, ठीक है, ज 2017 का, 17 March को तो जो पेपर हुआ है, लोगडाउन से पहले, वो पेपर के लिख और आये था, तो सुनँ क्या ही, देखो, इसके साथ एक्शन हैे, तो रिएक्शन विलदु, य जैङ जि डाइ कार्वोक्स यूच्ड इसके साथ है, रिएक्शन विल्दु य उत isके साथ, जै आपको मतलब सी डबलोंड मतलब सी डबलोंड मतलब सी डबलोंड मतलब यह आपके पास में क्या है ऑग्जैलिक ऐसे लिए इस ऑक्जैलिक एसी ड़ी की आपको रीक्शन करानी है किसके साथ यूरीय के साथ यूरीय का लगता है यूरीय आपको मेरी बात याद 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 नफ्यान रक्राओं यह इस तरी इसम दिखने रहा होगा तो यह जो यह जो लो आती है बात समझ में अब क्या होगा इसका एच और इसका ओएच निकल जाएगा और दो मैं बोला था अभी डाई बेसिक एसे डे तो ह निकालता है तो ह यह निकालेगा ओएच यह निकालेगा ओएच यह निकालेगा तो होगा कि यहां से चार्ज बना बना के निकालो तो यह ओएच माइनस में निकलेगा तो यह प्लस और यह प्लस में निकलेगा तो यह माइनस तो माइनस प्लस आपस में जूड़ जाएगा तो प्रोड़क सुनों क्या बनेगा प्रोड़क्ट बन जाएगा आपका इसको बोलते हैं ऑक्जिलिल एसिड क्या बोलते हैं और याद बात मेरी इसको बोलते हैं और याद रखना डे रखना अब नाम में क्या परो है ना एक नाम और दे रखा है इसको इसको पहरा बैनिक ऐसे इस बार जो एक्जाम में आए पेपर के अंदर आये था एक नंबर के अंदर रेक्शन पूछे लिएक्शन पूछा था तो को पूछा था तो के यूरिया में बन रहा था और दूसरी रिएक्शन में क्या मनेगा आई बाह समझ में तो मतलब इस तरीके से कोशन डिवाइडिंग में है था मतलब आई बाह समझ में छोटा कोशन था एक एक नंबर मैं इसमें पूछा था रख लोगे या पिर बाद या पो गया दूसरा देखो इसी कर दरी अच्छा है यह आपको मैं हुदिया इसका है ओम प्रोंट आपको मैं आपको मैंने वहां मैलोनिक एसड बताया है था ठीक है मैं मैलोनिक एसड़िए उधार है को तो होगा कि आप इसका एच और इसका ओएच निकल गया इसका और इसका ओएच तू निकल गया दोनों निकल गया तो देखो क्या बनेगा इस तरीक से तो चार्ज बना लो इसका एच प्लस बनाऊँगे तो पीछे माइनस और इसके बनाऊगे तो इसके प्लस माइनस और तो देखो में एने क्या है 2H2O तो निकारड़ा है इसमें भी कितने H2O निकलेंगे 2 ठीक है और यहां बजाएगा NH यहां भी बन गया NH ठीक है और यहां भी होगया C double bond O और यह C double bond O रखलोगे मेरी पाद तो इसको बोलते हैं Melonyl Acid क्या बोलते हैं Melonyl Urea या Melonyl Acid और यही ध्यान रखना Barbyurates है Barbyurates क्या होते हैं Barbyurates में आपको होता हूँ यह नींद की दवाई लेने में काम आते हैं आई बास में बास बार्बियूरेट होते हैं Luminal, Saconal इस तरह की दवाई आती है जो की नींद लेने में काम आते हैं आपको एक hypnotic और पड़ा रखा है मैंने Chloritone पड़ाया था पीछे जब आप Chloroform की reaction कराते थे किसके साथ Acetone के साथ में तो वहाँ पे भी मैंने आप वह बताया था दूसी चीज में यहां बतारूँ है Manolid Urea ध्यान रखना इसी दरीके से बनता है यह थ्यान रखना आप किसमें नीद की दवाही बनने में 具 हआता है लगोगे मेरे बात यहाद अगले के तरफ चल्ते हैं तो destruction आप क давно आपको यहा रख नहीं है मेरे गान के लाप अंदर क्या से यूरिया का टेस्ट कि यूड पता यह इं और और आपको कोई यहूरिया का टेस्ट है, इस टेस्ट को बोलते हैं, बाई-उरे टेस्ट के उर्सक्राइब उस यीट का इफेक्ट में ही आपके टेस्ट आजायेगा, ठीक है? तो हीट का इफेक्ट देखो क्या करते हो और कितना गरम करते हैं अच्छा यह टेंपरेचर फिक्स है ध्यान रखना इसको जब आप गरम करते हो दो अमोनिया के मॉलिक्यूल को लेके यह एक ना जाम अमों यूरिया लेके घरम करते हो दो मोलिक्यूल तो होता क्या है सुनो इसका और इसका और सब्सक्राइब प्लस एक अफ प्लस प्लस इक है और यह आपका इसक प्लस और यह माइस यह ना टाटब रहता है तो सुनना प्रोड़क्ट और क्या होता है यह एक है मिलके निकाल देता है तो यह क्या अमोनिय जब निकलती है न तो भी पता लग जाता है कि यूरिया आपको बेवन कंपाॉंड बताओं कैसे अब अमोनिय की स्मेल कैसे तो जब कभी पॉब्लिक टॉयलेट में गए हो तो प पॉब्लिक टॉयलेट के अंदर यूरिया की सडील ची बत्पू आती है तो ऐसी इसमेला जाती है दिमाग में चड़ जाती है दूबारा सुनगने का मन नहीं करेगा ठीक है न तो यह देखो कि निकल गया ठीक है फिर उसके बाद में सुनो यह क्या बंदा है अब मेरी बात सुनना इसको क्या करते हैं यह जोबी बनाई इसको अपन लेते हैं कॉपर सूप्रेट के बेसिक सॉट्इशन में डालते हो तो ध्यान अब करिक है नीला और भैंगनी कलर का मतलब नीला और बैंगनी कलर का सॉलीशन मिलता है आई बात समझ में, तो वो जो solution बनता है ना, वो यदी मान लो, कहने का मतलब यह कि इस प्रेम कॉपर सल्फेट का basic solution, basic solution का मतलब है NUH गोल के कॉपर सल्फेट के साथ डाल देते हैं, डालने पर क्या होता है कि बैंगनी या नीले कलर का यदी solution आ रहा है, तो इसका मतलब fix है क अपने को compound दिया था, वो क्या है, वो है अपना यूरिया है, आई बात समझ में, तो दिया वो compound इसका मतलब यूरिया है, तो इसको बोलते हैं क्या, दो यूरिया की molecule ले रहा हूँ, तो पहले तो इसका देख लो, blue या फिर, violet कलर का इसके अंदर क्या रहा है, इसका मतलब ये की fix है, जो आपको compound दिया था, वो आपको क्या था, यूरिया था, दूसरी चीज इसके इंदर यूरिया के कितने molecule काम में आ रहे हैं, तो एक ये और एक ये, दो आ रहे हैं, इसलिए इसको बोलते हैं, बाई-उरे-ट-ेस्ट, क्या बोलते हैं, बाई-उरे-ट-ेस्ट, ये आपके पास में क्या आ गया, बाई-उरे-ट-ेस्ट आ गया, तो बाई-उरे-ट-ेस्ट आ आपको याद रखना है, दो यूरिया के molecule लेना है, तो यूरिया के molecule लेना है, 1500 degree centigrade पर गरम करना है, गरम करते हैं, आपके पास बाई-उरे-ट का compound बनेगा, उस compound को copper sulfate के साथ मे यूरिया नहीं है, अभी बाद समझ में, उसके बाद में इसी यूरिया को, अभी तो 150 के आप गरम कर रहे हों, लेकिन 170, थोड़ा सा और temperature बढ़ा तो, तो देखो क्या होता है, अब टेस्ट नहीं है, टेस्ट ही सिर्फ यही था, याद रखना है, याद रखना है, तो व्य विया र्वोईलर गलन आयगा, और आख नहीं है, उसको पिल कोब तो पिल कोंजाई है, कि अपने पास में, यूरिया है, एक लास्ट और देखो, इसके अंदर क्या है, 170 अटधिरी पर गरम करते हो, तो 170 बगरी संटिग्ड़ी संटिग्र पर क्या बनाता है, यह बनाता है, साइनिक एसेड क्या बनाता है साइनिक एसेड याद रखना मेरी बात यह बनाता है साइनिक एसेड आपको याद रखना है ठीक है वो बनाता कैसे है तो आपको क्या करना है इस तरीके से लेख लो यह बना यह इस तरीके से बना यह पास्ट होता है जैसे आप इवरिया को इत् अभी है आपके पास की साये निक ही अ हमसरे हिस तरी का रहिशा से टैंट है इस पर इस पर से हो इसकुल गए अ हरुआ हैं यह यूज सी तो इसके पास चला जाता है थी बातरि ये समझ में को यह हर यह यह एयट चुमिलकर निकाल जैता है तो देखो यह तो बोलो NS3 निकाल दिया, यह H तो इसके पास पहुंच जाएगा तो यह OH बन जाएगा, और यह NS2 और यह वाला H मिलके क्या बनाता है, NS3, और इनके बीच में पिर नाइड्रोजन और कार्बन के बीच में आज़ता है, त्रिपल बॉंड, रखलोगे मेरी बात याद, अब साइनी कैसे डी है, रुकता नहीं है यह आपे, यह बनाता है ट्राइमराइजेशन, ट्राइमराइजेशन सुनना किस तरीके से करता है, साइनी जैसे लिए आता है, देखो, C, O, या पर इसके उसके से लिए से लिए, C, ट्रिपल बॉंड, O, H, तो लवाती ही बात समझ में और यह, N, यह रुकेगा नहीं, यह चलता रहेगा, सुनना, फिर क्या बनाता है, यह बनाता है, C, ट्रिपल बॉंड, C, ट्रिपल बॉंड, N, और यह, O, H, फिर एको रहता है, फिर एको रहेगा, और फिर क्या और बनाएगा, आपका, N, ट्रिपल बॉंड, C, और यह, O, H ऑलो आती ही बात समझ में और फिर क्या होता है इसमें ट्रैम्राइजेशं त्री लक्की करन वता है इसके तीन मौलेकिल फिर क방 आते हैं यहां पर यस तरही मिलaled ऑपके ऑपन अथा है मैंना रेड़ ट्यूप के अंदर लेते हैं 778 डिग्री संटीग्रीड पर मैंने इलकाइन का लेंचे डाल रहा है आप पीछे जाके देख लिए वहां भी इस तरीके के ट्राइबरिजिशन करा है ठीक है तो होगा क्या जबी आहों का तो यह बन जाएगा आपका सब्सक्राइब करणे थैस की अरिक्राइब कर लहां करस्क्राइब करता है यह वहां फिलानद Apa भी तपा उख तो इस तरीके से यह जो अपना है ना इसको बोलते हैं साइनियूरिक एसिड बोलते हैं ध्यां बटना क्या बोलते हैं तो इस तरीके से क्या है आपको अपको एक रिक्षन हो रहे हैं ठीक है एक रिक्षन क्या है आपको फॉर्मल दी एड यूरिया के साथ है तो यह चीज तो आप जो और देखो फॉर्मल दी साथ कैसे है है ना तो अपर लोगें है रेक्षन वेदर एक्ष्ट शू ठीक है यूरिया के मतलब यह जो है आपका यूरिया के साथ एक्ष्ट शू करेगा तो यह मैं घाला है जिए सब ध्यां रखना साइन रूरिक इसे डाना ची एक नंबर में इस्ट्रॉक्चर बनवा सकता है ठीक है इसके क्या करें हैं इसके के साथ करहां है यूरिया की एक ही एक और मोल्ग लेने फ्रमेंट पहला की बाती ये बात समझ में और एक और वी यहां ह쉬 स्टरीकाइस दो मोली क्यून लेने हैं क्या ना करेंगा रिधार मैना इस प्यांस और छो बुलो है ऐसी ही को कि तो इस फ्यान बना प्लस डोलो आ जायेगा और एनेकुरो इन एक स heures और यह मन。 अब होगा क्या इनको अपनी अपनी तरफ लेकर चल जाएगा और यह माइनस के जुड़ जाएगा ठीक है और यह होगा यह ऑक्सीजन के चल जाएगा और यह बंगता अबस्ता अफ्रीड दो आपके अउसके चल जाएगा यह जाएगा इज सी इसके चल जाएगा और यह होगया पर और तो दो बिर आगाई भात मेरी समझ में इस तरीके से क्या एंहें डायमिथाइलॉल यूरिया इसको बोलते हैं well तो यह ध्यान रखना आपका क्या बन गया रख लोगे मेरी बात गया एक आपको हाइड्रजीन और मैंने बना पीछे हाइड्रजीन बनाया था हाइड्रजीन आपको आना चाहिए बनाना ठीक है ना हाइड्रजीन में कुछ नहीं करना हाइड्रजीन बनता कैसे दो यूरिया के मॉलेकुल लो एनस्त्री निकालो हाइड्रजीन बन गया बास काम खतम बात आगे जहीं समझ में तो यह कैया आपसे हो जाएगा अब आपने इत्ता ही करेंगे ठीक है सेमी कार्बेजाइड भी बन तो पड़ाई करते हो इस वाले लेक्चर में इत्ता ही करेंगे दूसी चीज आपको मैंने खतम कर दिया पूरा चेप्टर आपको पूरा चेप्टर खतम नहीं हुआ मतलब पार्ट जो डी है वो खतम हुआ भी पार्ट इब आना बागी है नाइट्रो वाला ठीक है तो उसक अगले लेक्चर में करेंगे तब तक के लिए ठेंक्स वर वाचिंग